स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Ranka English पे। आज हम लोग कंप्लीट यूज ऑफ SHOULD देखेंगे, यानी कि SHOULD के सारे यूज को देखेंगे, जैसे should have, should have had, should have been, ठीक है, इस प्रकार से सारे यूज हम लोग SHOULD के देखेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। SHOULD का यूज सिर्फ देखेंगे, जैसे कि मुझे आपको भेजना चाहिए, अगर सेंटेंस के लास्ट में कुछ हो जैसे चाहिए तो हम लोग बोलते हैं आई SHOULD सेंड यू, जैसे कि मुझे आपको भेजना चाहिए। SHOULD का मतलब होता है चाहिए। आपको घर आना चाहिए, यू SHOULD कम होम, ठीक है, SHOULD यानी चाहिए, कम होम यानी घर आना चाहिए। तो हमें एक दूसरे से बात करनी चाहिए, we should talk to each other. Next, आपको उसके साथ खेलना चाहिए, you should play with him, ठीक है। Next, should be, should be यानी होना चाहिए, ठीक है, यहाँ सिर्फ चाहिए नहीं, होना चाहिए, बी यानी होना। तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि वो इस समय घर पर होना चाहिए, ठीक है, तो he should, he should be at home right now, इस समय यानी राइट नाउ। नेक्स्ट वर्ड, मुझे आपके साथ यहाँ नहीं होना चाहिए, तो I should not be, not यानी नहीं, निगेटिव सेंटेंस बन गया ये, ठीक है। I should not be here with you, with you यानी आपके साथ। नेक्स्ट सेंटेंस, आपको स्वार्थी नहीं होना चाहिए, स्वार्थी नहीं होना चाहिए, तो you should not be selfish. हमें घमंडी नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो we should, we should not be arrogant, arrogant. उस लड़की को स्कूल में होना चाहिए, ठीक है, तो that girl should be in school. कहाँ होना चाहिए, तो उस लड़की को स्कूल में होना चाहिए, तो that girl should be in school. Next, should be का ही यूज है, लेकिन यहाँ पे हम लोग वर्ब थ्री यूज करेंगे, should be plus verb three, जैसे कि उसे तुरंत जेल भेज देना चाहिए, तो he should be sent to jail immediately, यानी तुरंत। नेक्स्ट, हमें इस बारे में बताया जाना चाहिए, बताया जाना चाहिए, यानी कि we should not be, sorry we should be told about this, हमें इस बारे में बताया जाना चाहिए। अगर निगेटिव बनाना होता कि हमें इस बारे में नहीं बताना, बताया जाना चाहिए, तो वी SHOULD नॉट, यहाँ हम लोग सिर्फ नॉट ऐड करते हैं SHOULD के बाद। उसे इस काम के लिए अच्छी सैलरी दी जानी चाहिए, यानी कि he should be given good salary for this work. Next example, छोटे बच्चों को मोबाइल नहीं दिया जाना चाहिए, छोटे बच्चों को यानी कि small kids should not be given mobiles, यानी कि छोटे बच्चों को मोबाइल नहीं देना चाहिए। अब हम लोग SHOULD have का यूज देखेंगे। SHOULD यानी चाहिए, हैव यानी होना, ठीक है, पास होना। तो ऐसे हम लोग समझेंगे, जैसे कि उसके पास कुछ पैसे होने चाहिए, होने चाहिए, ठीक है, तो he should have some money, some money यानी कुछ पैसे। नेक्स्ट एग्जाम्पल, आपके पास कम से कम तीन पेन होने चाहिए। You should have at least यानी कि कम से कम थ्री पेन्स, यानी कि तीन पेन। पेन को हम लोग हिंदी में कलम बोलते हैं, ठीक है, तो तीन कलमें होनी चाहिए। करना चाहिए था, यहाँ हम लोग SHOULD HAVE के साथ वर्ब थ्री यूज करेंगे अगर था, अगर सेंटेंस के लास्ट में आए तो। जैसे कि उसे उस दिन मुझसे मिलना चाहिए था लेकिन वो नहीं मिला। He should have met me that day. Next example, मुझे आपको इस बारे में नहीं बताना चाहिए था कि वहाँ क्या चल रहा है। Example, I should not have told you about what's going on there. Next example, उन्हें मुझसे भी पूछना चाहिए था। उन्हें मुझसे भी पूछना चाहिए था, यानी कि they should have asked me as well. Next example, should have been, ठीक है, होना चाहिए था, SHOULD HAVE BEEN। वो हमारे साथ यहाँ होना चाहिए था। He should have been here, here यानी यहाँ, विथ अस, विथ अस यानी हमारे साथ। He should have been here with us. Next example, वह वो एक डॉक्टर है, उसे हॉस्पिटल में होना चाहिए था। He is a doctor, यानी कि वो एक डॉक्टर है, वह एक डॉक्टर है, ठीक, उसे हॉस्पिटल में होना चाहिए था। He should have been in hospital that day. Next, आपको यहाँ होना चाहिए था जब मुझे आपकी ज़रूरत थी। You should have been here when I needed you. अब नेक्स्ट, किया जाना चाहिए था, तो SHOULD HAVE BEEN के साथ वर्ब थ्री यूज करना होगा यहाँ पे, ठीक है, वर्ब थ्री। जैसे कि उसे जेल भेज दिया जाना चाहिए था, ठीक है, उसे जेल भेज दिया जाना चाहिए था, यानी कि he should have been sent to jail. Next example, उन्हें इस बारे में पूछा जाना चाहिए था, उसे, यानी कि they should have been asked about it, ठीक है, उन्हें इस बारे में पूछा जाना चाहिए था, यानी they should have been asked about it. आपको मोबाइल नहीं दिया जाना चाहिए था, यानी कि you should not have been given the mobile.
हमें कल छुट्टी दे देनी चाहिए थी। We should have been given an off an off yesterday. Next, should have had. Should have had यानी कि पास होना चाहिए था। जैसे कि उसके पास कार होनी चाहिए थी तो he should have had a car. ठीक है, मेरे पास उस दिन एक लैपटॉप होना चाहिए था, तब मैं आपकी मदद कर पाता। I should have had a laptop that day, I could have helped you then. Next example, हमारे पास इतने बेहतरीन घर को खरीदने के लिए पर्याप्त पैसे होने चाहिए थे। We should have had enough money to buy such a luxurious house. Next, should have to यानी करना ही चाहिए, आपको वहाँ जाना ही चाहिए। You should have to go there. हमें एक दूसरे से बात करनी ही चाहिए। You should have to talk to each other. ठीक है, you should have to talk to each other यानी कि हमें, सॉरी तुम्हें, ठीक है, तुम्हें तुम्हें एक दूसरे से बात करनी ही चाहिए, यानी कि you should have to talk to each other. उन्हें इस बारे में कुछ तो करना ही चाहिए। They should have to do something about it. Next, sorry, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल Ranka English को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें एंड जय हिंद।